नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का प्यारे प्यारे विद्यार्थियों। मैं एसपी शुक्ला एक बार पुनः उत्कर्ष के इस ऑनलाइन मंच पर स्वागत, वंदन एवं कोटि कोटि अभिनंदन करता हूं। प्यारे विद्यार्थियों, आप जैसा कि देख पा रहे हैं, शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर के बीते दिनों में कई बार धरना प्रदर्शन भी हो चुका है और बोर्ड की नई अध्यक्षा जो है कीर्ति पांडे जी को चुना गया। उसके बाद से जो सुगबुगाहट है बड़ी तेज़ी से फैल चुका है, चाहे वह प्राइमरी का एग्ज़ाम हो, चाहे जूनियर का हो, चाहे आपका बच्चे जीआईसी का हो, चाहे आपका जो है जो है केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा आप देख ही रहे हो, सीटेट है, super TET, यूपी टेट या TGT, PGT, LT grade, assistant professor, सभी परीक्षाओं को लेकर के खासतौर से टीचिंग एग्ज़ाम्स को लेकर के एक नया हलचल है। उसी हलचल के बीच में आज हमारे यूपी के वर्तमान प्रधान, वर्तमान मुख्यमंत्री, यशस्वी मुख्यमंत्री कह सकते हो, योगी आदित्यनाथ जी बहुत एक्टिव हो चुके हैं। अगर देखा जाए तो पीछे के दिनों में, पिछले तीन चार साल पहले अगर इतना एक्टिव हुए होते तो शायद आज की दशा और दिशा कुछ और होती। लेकिन फिर भी आ, कहावत कही गई है ना, अंत भला तो सब भला, all is well that's end well. तो अभी ये मौका है, वक्त है, समय है आप विद्यार्थियों के लिए भी कमर कस लेने का। देखो आज की न्यूज़ है बच्चे, यूपी में उनचास हज़ार पाँच सौ खाली पदों पर जल्द शुरू होगी भर्ती, ये बात कही है यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने। आओ बच्चे, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने विभिन्न बोर्ड आयोग के अध्यक्षों को निर्देश दिए हैं उनचास हज़ार पाँच सौ रिक्त पदों पर जल्द भर्ती प्रक्रिया पारदर्शी और समयबद्ध ढंग से पूरी कराएं। इसके साथ ही चिकित्सा तकनीकी विभागों में स्थानीय स्तर पर बोर्ड गठित कर शीघ्र भर्ती की जाए। सभी भर्ती प्रक्रियाओं में आरक्षण नियमों का पालन हर हाल में सुनिश्चित हो। यानी कि जो रिजर्वेशन को लेकर के लोगों में एक द्वंद्व की स्थिति धीरे धीरे बढ़ रही थी, उस चीज़ को भी दूर किया है कि रिजर्वेशन जैसा है वैसे की वैसे ही रहेगा। मुख्यमंत्री ने सोमवार को विभिन्न पदों पर भर्ती के संबंध में बैठक का जरूरी निर्देश दिए। मुख्यमंत्री को पुलिस भर्ती प्रोन्नत बोर्ड के अध्यक्ष डीजीपी की बातें की हैं। डीजीपी राजीव कृष्ण ने हाल में संपन्न पुलिस भर्ती प्रक्रिया संचालन के संबंध में अवगत कराया। मुख्यमंत्री ने कहा कि उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती परीक्षा सकुशल हुई है, यह एक मॉडल बना है, इसे बाकी बोर्ड भी अपनाएं, तत्काल प्राप्त करें अधियाचना। मुख्यमंत्री ने कहा कि प्रदेश में ई अधियाचना पोर्टल की व्यवस्था की गई है, सभी विभाग अधियाचना प्राप्त कर अधियाचन प्राप्त करें। जिन विभागों में नियुक्ति की जानी है वहां से तत्काल अधियाचन आयोग को भेजकर नियुक्ति पूरी कराई जाए। प्राइवेट संस्था को ना बनाएं केंद्र। यहाँ पर भी एक चीज़ बताया कि प्राइवेट संस्था को ना बनाए केंद्र, यानी सीएम ने निर्देश दिए हैं कि ट्रांसपोर्ट एजेंसी परीक्षा केंद्रों के चयन की प्रक्रिया में सावधानी बरतें, गोपनीयता हर हाल में सुनिश्चित की जाए, अधिकृत एजेंसी के साथ चयन बोर्ड आयोग का एमओयू भी होना चाहिए। राजकीय राजकीय सहायता प्राप्त विद्यालयों को ही परीक्षा केंद्र बनाया जाए। केंद्र का चयन डीएम जिला विद्यालय निरीक्षक के निर्देश में किया जाए। परीक्षा के संबंध में सभी बोर्ड एवं आयोग अध्यक्ष, मुख्य सचिव, पुलिस महानिदेशक के साथ बैठक करें। परीक्षा में एआई सीसीटीवी का भी मदद लिया जाए। अफवाह रोकने पर पूरा ध्यान दिया जाए। मुख्यमंत्री ने सभी बोर्ड आयोग से कहा कि सभी भर्ती प्रक्रियाओं को समयबद्ध ढंग से बढ़ाने के लिए प्रश्न बैंक तैयार करें। सुचिता के लिए यह नितांत आवश्यक है, यानी कि प्रश्न बैंक से तैयार रखें, यानी कि क्वेश्चन पेपर बनाकर तैयार रखें जिस पेपर का होना है। ऐसा नहीं कि जल्दबाजी में कई बार ऐसा भी होता है कि हम कई सारे क्वेश्चंस में कई सारे विकल्प ऐसे देखने को पाते हैं कि जो द्वंद्व की स्थिति में होते हैं, दोनों सही होते हैं। अब ऐसी स्थिति में नुकसान उन विद्यार्थियों का हो जाता है जो किसी एक को मार के आते हैं या छोड़ देते हैं प्रश्न को ही, ये समझ करके कि यार निगेटिव मार्किंग से बचने से बेहतर है कि इस प्रश्न में हमको असुविधा हो रही है, गलत लग रहा है, इसको छोड़ देते हैं। और बाद में जब क्वेश्चंस का बराबर अंकन किया जाता है तो बच्चों का नुकसान भी हो जाता है। तो इस चीज़ को देखते हुए पेपर के लिए भी बात किया और यूपी पुलिस कांस्टेबल का जो पेपर हुआ है उस पर भी सुचितापूर्ण तरीके से आगे के लिए भी बातें कही है बच्चे। और साथ ही साथ बच्चे बता दें कि वरिष्ठ नागरिकों को तेज़ी से दिलाएं आयुष्मान कवर की भी बातें की गई है। तो बच्चे ओवरऑल आप देख रहे हो कि अगर ये बात किया जाए, बोर्ड आयोग के अध्यक्षों को निर्देश देते हुए उनचास हज़ार पाँच सौ रिक्त पदों पर भर्ती कराने की बातें की गई है। अब ये उनचास हज़ार पाँच सौ खाली पदों पर जो अभी बातें हो रही हैं कि बहुत शीघ्र बच्चे, चाहे आपका super tet का एग्ज़ाम हो जो है उसको जल्द से जल्द कराया जाए, या फिर आपका जो पीछे का एग्ज़ाम बच्चे टीजीटी पीजीटी का फॉर्म फिलअप करा के रोक रखा है उसको बहुत शीघ्र कराएं, या फिर बच्चे असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए भी ऑलरेडी फॉर्म फिलअप कराए गए हैं उसकी भी बातें की जाए। और हाल ही में यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्ज़ाम भले हो चुका है, यूपी पुलिस कांस्टेबल के एग्ज़ाम के साथ ही योगी आदित्यनाथ ने जैसा कि एक अनाउंसमेंट किया था एक लाख भर्ती, तो उसमें से लगभग साठ हज़ार दो सौ चालीस अगर निकाल तो चालीस हज़ार भर्ती लगभग बच रही है। और बहुत दिन से जो भर्ती नहीं प्रक्रिया में आई है, यूपीएसआई का एग्ज़ाम हो, इसको भी कराए जाने की कवायद बढ़ गई है। साथ ही साथ बच्चे ये तो रहा, और इसके अलावा जैसे लोक लेखपाल हो गया, बीडीओ का एग्ज़ाम हो गया, ऐसे एग्ज़ामिनेशंस हो गए, उनकी बातें तो लगातार चल रही। अच्छा, अभी आप देख रहे होंगे कि केंद्रीय विद्यालय में बच्चे टीजीटी पीजीटी की भर्ती का नोटिफिकेशन आया हुआ है, स्क्रीनिंग वगैरह हो रही है, तो जो बच्चे नहीं किए हैं वो आप कर लीजिए। और इसके साथ साथ जो नई भर्ती और आपके यहाँ दस्तक देगी बहुत शीघ्र, वह होगी बच्चे एलटी ग्रेड की बच्चे। तो ये तो भर्ती हो गई एग्जामिनेशंस प्रक्रिया। और इसके अलावा यूपी टेट को लेकर के भी बच्चे आपको पता है कि बहुत दिनों से यूपी टेट की परीक्षा नहीं हुई है, तो इसको भी कराया जाएगा। तो ओवरऑल बच्चे आपको तैयार रहना है, अलर्ट रहना है, क्योंकि मौजूदा सरकार भी अलर्ट है और बोर्ड प्रक्रिया, चाहे जो भी बोर्ड हो, चाहे वह शिक्षा सेवा चयन बोर्ड हो या उत्तर प्रदेश पुलिस प्रोन्नति बोर्ड हो या और भी जो एग्जामिनेशंस कराने वाले बोर्ड्स हैं, संस्थाएं हैं, सभी पूरी तरीके से एक्टिव हैं और बहुत शीघ्र बच्चे भर्ती आने के आसार भी हैं। ठीक है साथियों, तो जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। आज के लिए इस सेशन में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।